वहाँ की हमें तस्वीर दिखाएँगे। इस बीच देखिए हम आपको लगातार Punjab से भी हम तस्वीरें दिख दिखा रहे हैं। वहाँ पर किस तरह से जो ड्रोन के जरिए जो तस्वीरें सामने आ रही है, ट्रैक्टर ट्रॉली के जरिए तमाम तैयारियाँ यहाँ के किसानों की हो चुकी है। ये देखिए, ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये Punjab से ही तस्वीरें हैं। तमाम जो किसान हैं इस वक्त मंथन कर रहे हैं, क्योंकि ये कहीं ना कहीं उपाय चाहते हैं, ये कहीं ना कहीं एक सॉल्यूशन चाहते हैं अपनी उन मांगों का। बारह सूत्रीय मांगे हैं। और देखिए ये गाजीपुर बॉर्डर की तस्वीरें आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पर है। किस तरह से यहाँ पे देखिए मल्टी लेयर बैरिकेटिंग यहाँ पर की गई है। हालाँकि अभी फिलहाल ये सिंघू बॉर्डर की आप तस्वीर देख रहे हैं, क्योंकि विमल कुछ देर पहले हमारे साथ थे और वही हमें दिखा रहे थे कि किस तरह से यहाँ पर देखिए कंक्रीट के जो सीमेंटेड जो ब्लॉक्स हैं वो यहाँ पर तैयार कर लिए गए हैं और किसी तरह की कोई अव्यवस्था ना हो। ये जो तैयारी है यहाँ पर सरकार प्रशासन की तरफ से। और अगली आप ये जो तस्वीर देख रहे हैं, ये जो तस्वीरें हैं ये उन तमाम किसानों की है जो अपने ट्रैक्टर ट्रॉली राशन पानी के साथ, क्योंकि लंबा ये संघर्ष हो सकता है, ऐसी भी जानकारी सामने आई। तो चलिए मैं एक बार फिर से विशाल का ही मैं रुख कर लेती हूं। विशाल, क्या लग रहा है आज कितनी बड़ी संख्या में आज किसान पहुंच रहे हैं, Delhi कूच कर सकते हैं? लेकिन एक सवाल ये भी, क्योंकि उससे पहले आपने जिस तरह से जिक्र किया कि हरियाणा सरकार भी पूरी तरह से दुरुस्त है अपनी तैयारियों को लेकर, किसी तरह से भी आ, किसान जो है हरियाणा बॉर्डर को क्रॉस ना कर पाए। एक बार किसान नेता क्या कुछ कह रहे हैं वो भी सुन लेते हैं।
अपनी अपनी पार्टी को सभी मीटिंगें लगा रहे हैं, फिर डिस्ट्रिक्ट वाइज सारा कुछ तैयारी के लिए जड़ा हो पूरा प्रबंध जो कर रहे हैं। जल पानी सभी लोगों ने छक लिया है, प्रसादे छक लिए हैं। शाम तक के लिए इनको खाने पीने के लिए कोई ज़रूरत नहीं है, तो बिल्कुल तैयार हैं। तो इतना ज़्यादा जोश है कि एक दूसरे के आगे निकलने के लिए तैयार हो बैठे हैं। हाँ, परंतु ये संगठन है, संगठन को अपना विधान के मुताबिक चलना पड़ता है। सभी को लाइन अप करके रखा है, कुछ आदमी को पीछे रिजर्व में मंडी में रखा है, क्योंकि नहीं तो बहुत बड़ी लाइन लग जानी है, तो रोड पे फिर बड़ा मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। हम नहीं चाहते कि हमारी वजह से कोई ट्रैफिक को परेशानी होए, कोई आम जनता को परेशानी हो, क्योंकि हम लो, लोगों ने इस जनता का जो है साथ लेना है। सरकार जो है परेशान करने के चक्कर में है, हमारी तरफ से लोगों को कोई परेशान करना ना होए, इसके लिए हम एक साइड में जो है लंबी लाइनें लगा कर रखी हैं, पूरी तैयार करके रखी हुई हैं। और आगे जब भी आ, मीटिंग करके निकलते हैं तो जैसे ही आदेश मिलेगा फिर सभी लोग आगे को मार्च करेंगे। आगे क्या होता है फिर देखा जाएगा। धन्यवाद।
तो देखिए यहाँ पर किसान नेता की आप ये बयान उनका सुन रहे थे, उनकी तैयारियां पूरी तरह से दुरुस्त है और पूरे लंबे संघर्ष के लिए तैयार हैं। राशन पानी जो है वो रख लिया गया है, नाश्ता हो चुका है, शाम तक किसान तैयार हैं, जरूरत नहीं है उन्हें खाने पीने की। और इस संघर्ष की लड़ाई के लिए, आर पार के मूड के लिए अब फिलहाल किसान एक्शन में नजर आएँगे, ये बात वो कहते हुए नजर आए। लेकिन हाँ, शांतिपूर्वक शांतिपूर्वक ही Delhi कूच करेंगे, किसी तरह की परेशानी आम जनता को ना हो उसके लिए एक लाइन में भी जाएँगे, ये इस बात की भी तस्दीक करते नजर आए हैं।